तो मेरा भाई आपको यूट्यूब में काफ़ी सारे वीडियो मिल जाएंगे रिलेटेड टू ट्रांसफार्मर, बट मैं आपको इसमें ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ उसमें आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। तो मेरा ये बनाने का रीज़न ये है ये वीडियो कि आपको पूरी जानकारी मिले पॉइंट टू पॉइंट और आपको कहीं भी प्रॉब्लम ना आए यूपीएस के ट्रांसफार्मर के रिलेटेड, ठीक है। ये सिर्फ यूपीएस के ट्रांसफार्मर के लिए है। तो आप एक ट्रांसफार्मर को कब यूज़ करते हैं? जब आपको किसी भी एसी करंट को कन्वर्ट करके उसको लो वे में लाना पड़ता है। मतलब आपका 220 वोल्ट है एसी, उसको लाना है आपको 12 वोल्ट एसी में या फिर 24 वोल्ट एसी में या फिर 50 वोल्ट एसी में, तब आपका काम आता है यहाँ पे ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको केवल यूपीएस ट्रांसफार्मर के बारे में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं उसमें फुल नॉलेज आपको दूंगा। मेरा यही वीडियो बनाने का मकसद है कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आए, ठीक है। तो ये ट्रांसफार्मर है, इस ये यूपीएस का है, ठीक है। तो मैं आपको पहली बात बता देना चाहता हूँ कि इस टाइप से पिन जो रहती है हरदम हम लगाते हैं मेन लाइन पे, ठीक है, जहाँ से 220 वोल्ट एसी आता है वहाँ लगाते हैं, बट इसमें ऐसा नहीं है, ठीक है। इसमें <clears throat> ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो आप ये वाली वायर देख रहे हैं, ब्लैक वाली वायर एक और ये तीन वायर हैं, यहाँ पे से आप अलग-अलग में टच करेंगे तो यहाँ अलग-अलग वोल्ट मिलेगा। मतलब यहाँ से हमको मिलेगा आउटपुट और यहाँ जाएगा 220 वोल्ट इनपुट, ठीक है। यहाँ इनपुट नहीं डालना है, अगर यहाँ इनपुट डालोगे तो ये शॉर्ट हो जाएगा। मैंने ट्राई किया है तब आपको बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ आप अगर इनपुट डालोगे, यहाँ पे इनपुट डालोगे, सोचोगे यहाँ से आउटपुट मिले, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ से <clears throat> इनपुट डाल के वहाँ से आउटपुट नहीं ले सकते। आउटपुट आपको केवल ये ups transformer के लिए है। यहाँ से आप इनपुट करिए 220 वोल्ट या 40 वोल्ट और यहाँ से आउटपुट लीजिए जितने वोल्ट का ये ट्रांसफार्मर है। ये ट्रांसफार्मर 12 वोल्ट का है, तो हम आपको फुल्ली डिटेल बताने वाले हैं, ठीक है, और प्रैक्टिकल चेक करके दिखाएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिए, ठीक है। कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम आता है तो एक बार मेरे को कमेंट कर दीजिएगा, मैं फिर से वीडियो दूसरे बारे में बता दूंगा। इसमें एसी करंट है, ठीक है, एसी करंट है, मैं टच कर देता हूँ, एक ब्लैक पे है और एक ग्रीन पे, और इसमें करंट इनपुट है, ठीक है। हम करंट करंट को यहाँ इनपुट कर रहे हैं एसी 220 वोल्ट, ठीक है। यहाँ से इनपुट कर दिए पहले हम। तो मेरे भाई जैसा कि हमने यहाँ इनपुट में जैसे बताया 220 वोल्ट डालना है या फिर जितना भी जो इनपुट कर रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप वोल्टेज दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये वोल्टेज 200 वोल्टेज है, ठीक है। 200 वोल्टेज इसमें इनपुट हो रहा है और आउटपुट कितना हो रहा है वो हम देखते हैं, ठीक है। आपको मैं प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, तो वीडियो को <clears throat> अच्छे तरीके से देखें, ध्यान से देखें, ताकि अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाए। एसी आएगा, दोनों छोर पे ही एसी आएगा, बट वोल्टेज कम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ इसको 200 वोल्ट में अपन सेट कर लेते हैं, आप देख सकते हैं 5.3 वोल्ट आ रहा है, ठीक है, 5.3। आप कहीं पे भी जहाँ पे आपको 5.3 एसी वोल्ट की ज़रूरत है ब्रिज रेक्टिफायर से, आप अगर कुछ डीसी आइटम चला रहे हैं तो ब्रिज रेक्टिफायर से कन्वर्ट करके आप उसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और आप बोलेंगे ये 12 वोल्ट का बस, बट इसमें 6 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम ये भी करके बताएंगे। पहले हम इसको multimeter का क्रॉप इसमें लगा देते हैं, ठीक है। ये multimeter का क्रॉप हमने लगा दिया है। कोई भी सुझाव देना होगा तो आप कमेंट में ज़रूर दीजिए, मैं आपके सुझाव का इंतज़ार करूंगा और कमेंट सारे अच्छी तरीके से पढ़ के आपको रिप्लाई करूंगा, ठीक है। तो पहले हमने ग्रीन पे लगाया था, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे तीन वायर हैं, ग्रीन पे लगाया था, अब हम नीले पे लगाते हैं, ठीक है। ये हमने नीले पे लगाया तो यहाँ पे वोल्ट कितना मिल रहा है, पहले आपको 5.2 मिल रहा था, अब 7.5 मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ग्रीन वाले पे अलग वोल्टेज मिल रहा है, ब्लू वाले पे अलग वोल्टेज मिल रहा है, और मेरे ख्याल से येलो वाले पे भी अलग वोल्टेज मिलेगा। येलो वाले पे आप देख पा रहे हैं 6.2 वोल्ट मिल रहा था, आप देख पा रहे हैं 6.26 वोल्ट, आप समझ लीजिए मिनिमम 6 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। आप इस तरीके से वेरिएंट जो है वोल्टेज आप ले सकते हैं, एसी वोल्टेज मिलेगा, ठीक है आपको। और हम आपको अब दिखाने वाले हैं कि इसमें डायरेक्ट 12 वोल्ट कैसे ले सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो भी करना है वो करना है। पहले आप इसको कट कर लीजिए, कट करने के बाद एक एक करके पार्ट निकाल लीजिए, ठीक है। तो मैं इसको वीडियो थोड़ा फॉरवर्ड कर देता हूँ। आपको केवल यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। अगर आपको 12 वोल्ट चाहिए तब आप ये काम करें, वरना आप ये काम ना करें। आपका अगर काम 6 वोल्ट से चल जा रहा है तो आप इसको ना करें, ठीक है। तो इसमें आपको किसी भी तरीके का करंट नहीं मारेगा। सात सेवन पॉइंट सिक्स सेवन वोल्ट आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 7.67। अगर हम आपको इसको डबल करते हैं, अगर आपको ये चीज़ तो पता ही होगा, आप अगर सीरीज़ में जोड़ेंगे तो करंट जो है डबल हो जाएगा, फ्लो करने की जो क्षमता है। अगर आप पैरेलल में जोड़ते हैं, अगर आप पैरेलल में जोड़ते हैं तो उसकी जो इफिशियंसी यानी कि पावर एम्पेयर है वो बढ़ जाती है। बट अगर हम सीरीज़ में जोड़ते हैं तो उसकी <clears throat> जो है एक साथ जो पावर भेज रहा है वो बढ़ जाती है, ठीक है। तो हमको यहाँ पे पावर बढ़ाना है, ठीक है, हमको एम्पेयर नहीं बढ़ाना है। एम्पेयर अगर बढ़ाना है तो आप इसको डबल कर दीजिए। ये आपको इस डिटेल वीडियो कहीं भी नहीं मिलेगी, तो बिना बिना टाइम वेस्ट किए लाइक कर दीजिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो आपको मिलती रहे। तो पहले ठीक है, तो हमने इसको कनेक्ट कर दिया, ओके।
प्लायर की मदद से मैं इसको दबा लेता हूँ, जोड़ दिया है। और यहाँ पे क्या है, जो एम्पेयर ज़्यादा था एम्पेयर को कन्वर्ट करके हमने इसको <clears throat> जो है करंट में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। एम्पेयर को हटा के हमने इसको करंट में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ याद रखिएगा, अगर आपको ज़्यादा <clears throat> वोल्टेज चाहिए तो आपको करना पड़ेगा सीरीज में, अगर आपको कम वोल्टेज ज़्यादा एम्पेयर चाहिए तो आपको करना पड़ेगा पैरेलल में, ठीक है। तो अपना <clears throat> एक कनेक्शन ये हो गया।
तो मेरे भाई पूरे वीडियो का मेन पॉइंट यहीं पे है कि आप <clears throat> देख सकते हैं अभी हमको यहाँ से बारह वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। पहले कितना मिल रहा था, पहले छः वोल्ट मिल रहा था, ग्यारह पॉइंट आठ सात आठ सात, मतलब कि समझ लिया जाए अप्रॉक्स बारह। और ये वाला जो कॉइल है ये हमारा देख सकते हैं आप, यहाँ छः वोल्ट मिल रहा है, चाहे इधर से ले चाहे इधर से ले, आप देख पा रहे होंगे छः वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमारा ये हो गया, ये छः वोल्ट वाला वायर हो गया, ये दोनों <clears throat> कॉमन वायर हो गया, और दोनों ये दोनों को अटैच करें तो हमको मिलता है बारह वोल्ट। तो यहाँ पे से जो वायर मैंने खोला था ये दोनों को अटैच कर लिया, यहाँ से एक वायर निकाल लिया, यहाँ से छः वोल्ट हमें मिलेगा, यहाँ से बारह वोल्ट। तो आप इस टाइप से पावर अपना <clears throat> कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं अभी कितना अपन को मिल रहा था, अभी बारह वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। तो अपन का जो ये एसी वाला है, एसी वाले को पहले चेंज करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखते हैं अपने को कितना मिल रहा है, अभी अपने को सोलह वोल्ट मिल रहा है, ठीक है, सोलह पॉइंट पाँच वोल्ट, ओके। तो ये इतना अच्छा ट्रिक है ना, आप इसे घर पे भी आराम से ट्राई कर सकते हैं। और इसमें आप देख रहे हैं तेरह चौदह वोल्ट, तो इसमें से आप बारह वोल्ट, चौदह वोल्ट, सोलह वोल्ट आराम से ले सकते हैं। तीन वायर है, यहाँ से आप कलर कन्वर्ट करके चेंज कर सकते हैं। इसमें और एडवांस वीडियो चाहिए होगी तो मुझे कमेंट में बता देना, वहाँ से मिल जाएगी आपको। वीडियो कैसी लगी है ज़रूर मुझे बताएं। अपने, अपनी तरफ से मैं पूरी वीडियो अपने और अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश किया हूँ।